जय हिंद, मैं ललित खत्री और आज हम मौजूद हैं पुष्कर के एक ऐतिहासिक गुरुद्वारे में और हमारे साथ हैं श्री अमरजीत जी, जिन्हें लोग वाग द टर्बन ट्रैवलर के नाम से जानते हैं। इनका बहुत ही रोचक इन्होंने इनकी यात्रा रही है, तो हम वो इन्हीं की जवानी जानते हैं कि इनकी ये रोचक यात्रा किस तरह की है।
नमस्कार, मेरा नाम अमरजीत सिंह चावला है और लोग मुझे अब द टर्बन ट्रैवलर के नाम से जानते हैं। मैंने ये जो जर्नी है जिसकी आप जिक्र कर रहे हैं, ये पिछले साल शुरू की थी दिल्ली से लेकर लंदन तक के लिए, और ये एक जुनून था, एक बचपन का एक शौक़ था और या यूँ कहिए कि एक सपना था। हर बच्चा एक सपना देखता है, कईयों के पूरे होते हैं और कईयों के नहीं पूरे होते हैं। तो मैंने भी बचपन में एक सपना देखा था अपनी गाड़ी के द्वारा, बल्कि अपनी मोटरसाइकिल पे पूरी दुनिया का सफ़र करने के लिए, और मेरे पिताजी ने मुझे चुप करके बैठा दिया था। तो वो सपना इस उम्र में, मैं साठ साल का हूँ और मुझे लगा कि अब मुझे अपने सपनों को पूरा करना चाहिए, नहीं तो आपकी उम्र जो है आपके हाथ से कब निकल जाती है पता भी नहीं लगता और आपके सपने अधूरे रह जाते हैं। तो पिछले साल मैंने जुलाई में ये मैंने एक यात्रा की जो दिल्ली से कर लंदन तक थी, और उस यात्रा को करने में मैंने उनतालीस हज़ार छः सौ नब्बे किलोमीटर गाड़ी चलाई, जिसमें से तकरीबन पैंतीस हज़ार किलोमीटर गाड़ी मैंने खुद चलाई। और दिल्ली से लेकर और लंदन के बीच में तकरीबन काफ़ी सारे मुल्कों में घूमता हुआ आ, मैं जनवरी में वापस आया था। तो ये मेरी पहली इंटरनेशनल रोड ट्रिप थी जिसको मैंने पूरा किया।
तो आपने इस पूरे जो जैसे आपने बताया कि दिल्ली से लेकर लंदन तक आपने सफ़र तय किया और काफ़ी सारी कंट्री, तो लगभग कितनी कंट्रीज़ में आपने विज़िट किया उस समय?
जिस वक्त हम चले थे उस वक्त तो हमने ये प्लान किया था कि हम तेईस कंट्री जाएंगे और तेईस हज़ार किलोमीटर की यात्रा करेंगे। लेकिन जैसे जैसे आप जाते हैं और जैसे जैसे आपका उत्साह बढ़ता है तो वो तेईस हज़ार किलोमीटर की यात्रा तीस हज़ार किलोमीटर में कब <laughs> बदल गई और वो तेईस कंट्री तीस कंट्रीज़ में कब बदल गए ये पता भी नहीं लगा। तो हमने तीस कंट्रीज़ कवर करे उस यात्रा के दौरान और पूरा यूरोप, या यूँ कहिए कि जितने भी शेंगेन कंट्रीज़ हैं, खाली ग्रीस को छोड़ के हमने सारे किए। यहाँ से हम पहले इंडिया से जब निकले थे तो नेपाल गए और नेपाल के बाद हम वहाँ से तिब्बत होते हुए चाइना गए और चाइना सारा कवर किया। चाइना के बाद हम वहाँ से किर्गिस्तान, कज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, रशिया, और वो सारा करते हुए ये रशिया से फिर हम एंटर किया, हमने किया यूरोप, एस्टोनिया में, एस्टोनिया, लैटविया, लिथुआनिया हमने वो किया। उसके बाद हम ऊपर शिप से गए, दो घंटे का शिप पकड़ के एस्टोनिया से Finland, Finland, Sweden, Norway, Denmark, हमने सारे स्कैंडिनेवियन चारों कंट्रीज़ करे। उसके बाद नीचे आए, वहाँ से हम जर्मनी आए, जर्मनी से एक घंटे का शिप लेके हम हॉलैंड पहुँचे।
हॉलैंड किया। हॉलैंड आगे हमें लगा कि ईस्टर्न यूरोप रह गया, तो हमने फिर दोबारा जर्नी शुरू करी।
जी। अच्छा।
फिर हम लोग हॉलैंड से वापस जर्मनी गए, जर्मनी से फिर चेक रिपब्लिक गए, वहाँ से पोलैंड, पोलैंड से नीचे Hungary, Slovenia, Slovakia, Austria, Switzerland, Switzerland के बाद फिर नीचे आए इटली, इटली के बाद मोनाको, फ्रांस, पोर्चुगल, वहाँ से लक्समबर्ग और बेल्जियम, बेल्जियम से वापस फिर फ्रांस आए और फ्रांस से फाइनली हमने शिप पकड़ा और वो पकड़ के इंग्लिश चैनल क्रॉस करी और ढाई घंटे का वो सफ़र था और फिर हम इंग्लैंड पहुँचे। तो ये पिछले साल यही मौका था, क्रिसमस का मौका था।
अच्छा जी।
हम 16 दिसंबर को पिछले साल पहुँचे थे लंदन। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सफ़र था।
तो इस पूरे सफ़र में आपको कई लोग मिले होंगे, कई तरह के लोग मिले होंगे, तो लोगों का क्या रुझान था आपके लिए और इस आपकी जो यात्रा के लिए?
ये एक बहुत ही अच्छा, ये सफ़र जितना भी मैंने किया ये बहुत ही अलग और बहुत ही रोचक सफ़र रहा, क्योंकि जब आप इस तरह की जर्नी करते हैं तो आपके दिमाग में होता है फियर, एक को उसको बोलते हैं फियर ऑफ अननोन, जिन चीज़ों का आपको पता नहीं लगता, क्योंकि आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर होते हैं। तो मैं भी अपने कंफर्ट जोन से बाहर था। आपको वहाँ का गूगल रास्ते तो बताता था, लेकिन वो कहाँ जाएंगे, क्या होगा, एक फियर होता है आदमी के दिमाग में। लेकिन जैसे जैसे हम रास्ता कवर करते गए और वैसे वैसे वो डर जो था वो धीरे धीरे दूर होता गया। और सबसे अच्छी बात यह थी पूरे सफ़र के दौरान कि वहाँ जितने भी लोग मुझे मिले वो बहुत अच्छे लोग थे। और एक सबक हमने ये सीखा कि दुनिया बहुत खूबसूरत है, उसको खाली देखने का नज़रिया हमें चाहिए। आपके साथ अगर कोई एक आदमी गलत व्यवहार करता है तो उस करके आप एक आदमी को, एक उसकी ज़ात को, एक कंट्री को लेबल कर देते हैं कि वो बुरे हैं, जबकि हकीकत में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ये मेरा ज़ाती अनुभव है। और पूरी जर्नी के दौरान बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट हुए जहाँ पर लोगों ने मेरी मैरिज एनिवर्सरी तक भी सेलिब्रेट करी जो मुझे ना जानते तक नहीं थे। इतना प्यार दिया, अपने घरों में ठहराया, दो दिन के लिए जिसके घर में ठहरना था उसने एक एक हफ्ता हमें अपने घर में रखा। और वो सारे गोरे थे, उनमें से कोई भी हिंदुस्तानी नहीं था। तो एक बहुत ही अलग एक्सपीरियंस था। और दूसरा म, आ, मतलब जिस चीज़ के लिए मुझे वो अच्छा लगा वो ये था कि वो जितना प्यार, जितना जो था वो एक अनकंडीशनल लव था। वो मुझे जानते नहीं थे, वो देखते थे कि सफ़ेद दाढ़ी वाला एक कोई पगड़ी पहने हुए एक इंसान इंडिया से आ रहा है। और पहला रिएक्शन जो उनका होता था तो जब गाड़ी देखते थे और मुझे देखते थे, क्योंकि गाड़ी पे कम से कम एक हज़ार से ज़्यादा लोगों के साइन हैं, तो उनका रिएक्शन होता था वाव। और जब वाव, जब वो नज़दीक आते थे और देखते थे कि गाड़ी हिंदुस्तान की नंबर प्लेट की है, तो दूसरा सवाल होता था हाउ, क्योंकि हिंदुस्तान में जैसे बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम कि आप गाड़ी अपनी कार के द्वारा आप लंदन तक यात्रा कर सकते हैं, क्योंकि एक मेंटल ब्लॉक होता है कि समुद्र आएगा या पाकिस्तान से कैसे जाएंगे, तो दूसरे ऑल्टरनेटिव रास्ते भी हैं। तो ऐसा वहाँ के लोग भी हैं, उनको भी नहीं मालूम है। तो जब उनको ये मालूम पड़ता था कि इस तरीके से आदमी यहाँ तक पहुँच गया, तो तीसरा सवाल होता था वाई। और जब वाई का उनको जवाब दिया जाता था कि मुझे अपना बचपन का सपना पूरा करना था और इस उम्र में मैं पूरा कर रहा हूँ, तो वो बड़े ही प्रभावित होते थे।
और मेरे लिए जो है वो एज कोई नंबर नहीं, वो एक नंबर है, कोई मायने नहीं रखती। अब जो मैं सफ़र कर रहा हूँ वो इससे भी बड़ा है। ये दो लाख किलोमीटर की यात्रा है और पूरी दुनिया में सेवन कॉन्टिनेंट्स हमें पूरे करने हैं और जिसमें सौ देश होंगे, जिसमें से ऑलरेडी मैं तीस कर चुका हूँ।
अच्छा जी।
तो ये नया प्रोजेक्ट है जो अभी हम कर रहे हैं।
तो आपने जैसे बताया कि द टर्बन ट्रैवलर को पूरे दुनिया ने, जितने भी लोग थे, जिन जिन कंट्रीज़ में आप गए, सबने आपको बहुत ज़्यादा प्यार करा, आपको सर, आपकी सराहना करी इस मुहिम के लिए। तो इस पूरी जर्नी के समय जो अभी तक आपने करी है, इसमें आपको किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा? क्योंकि आपने इतना कठिन रास्ता चुना और आप जैसे खुद ही कह रहे हैं कि लोग इतना नहीं सोचते हैं, तो आपको पर्सनली क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ा इस पूरी जर्नी के समय?
देखिए, इसमें दो बातें हैं। पहली चीज़ तो ये जर्नी कोई मैंने पहली दफ़ा नहीं करी है, मेरे से और भी बहुत सारे लोग हैं बहुत पहले से भी और आगे भी होंगे जो इस तरह की यात्रा कर रहे हैं। इसमें जो अलग था, जो मुझे नज़र आया, वो था शायद मेरी उम्र। अगर आपकी उम्र में या 25-30 साल, 35 साल, 40 साल तक का भी कोई इंसान अगर किसी ने जर्नी करी होती तो शायद वो इतनी हाईलाइट नहीं होती। आ, मेरे को बहुत सारी हेल्थ इश्यूज़ हैं। मेरा पाँव सूज जाता है, ब्लड सर्कुलेशन का प्रॉब्लम है, स्लिप डिस्क है, high blood pressure, cholesterol, you name it and I have it. तो बहुत सारी दिक्कतों, हेल्थ प्रॉब्लम के बावजूद आ, अगर मैं ये यात्रा कर सकता हूँ तो लोगों को एक इंस्पिरेशन मिलती थी कि अगर ये इंसान इस उम्र में यात्रा कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। तो एक ये मैसेज गया जो बड़ा पॉजिटिव था। दूसरी बात, अगर मैं बात करूं कि रास्ते में मेरे को क्या प्रॉब्लम्स आई, तो रास्ते में मेरे तीन एक्सीडेंट हुए और तीनों एक्सीडेंट्स में जब पहला एक्सीडेंट हुआ तो मैंने ये नहीं सोचा कि ये क्या हुआ। गाड़ी खड्ड में गिरते गिरते बची, उसका पिछला टायर पंचर हो गया था। और जो पहला जो मेरे ख्याल में दिमाग में जो आया वो ये था कि क्या हो सकता था जो नहीं हुआ। तो जब आपके साथ ईश्वर हो और आपके एक पॉजिटिव सोच आपकी हो तो आपको नेगेटिविटी नज़र नहीं आती और मुझे वो नेगेटिविटी नज़र नहीं आई। बीस मिनट के बाद वो हमने गाड़ी का टायर भी वो कर लिया और सब हम सड़क के ऊपर थे। लोगों ने हमारी मदद करी, ट्रक वालों ने पट्टों से खींचा, गाड़ी को बाहर किया, खाई के बिल्कुल कोने पे भी थी। तो इस तरह दो एक्सीडेंट और भी हुए और हर एक्सीडेंट के बाद में मेरे दिमाग में यही बात आई कि क्या हो सकता था जो नहीं हुआ। तो एक पॉजिटिव फील था ये। तो मेरा अपना जाती अनुभव ये है कि जब आप पॉजिटिव सोचते हैं तो पॉजिटिव घटता है और अगर आप नेगेटिव सोचते हैं तो नेगेटिव भी होता है। तो पॉजिटिव सोच थी। बाकी रह गया सवाल दिक्कत परेशानी का, मैं वेजिटेरियन हूँ तो रास्ते में चाइना का जब मैं क्रॉस कर रहा था तो खाने की थोड़ी दिक्कत आई, क्योंकि वहाँ मैं वेजिटेरियन होने के नाते वो सारा इलाका था, वो जो मीट मच्छी भी खाते थे वहाँ पर जो मीट होता था वो याक का मीट होता था, दूध भी याक का होता था, तो बटर भी उसी का बनता था, तो वो बहुत स्टिंकी होता है, तो खाना थोड़ा सा मुश्किल है। तो खाने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आई। अदरवाइज़ मैं मानता हूँ कि जब प्रॉब्लम आके चली जाए तो आप उसको प्रॉब्लम नहीं गिनते, क्योंकि दैट इज़ ओवर.
जी बिल्कुल।
सो ऐसा कोई ख़ास वो नहीं था। जब आप भी ऐसी कोई यात्रा करना चाहें तो आप कर सकते हैं, आप किसी भी उम्र में कर सकते हैं। मेरे साथ बहुत सारे लोग जाना चाहते हैं, कोई एक डीआईजी साहब हैं जो छिहत्तर साल के हैं, इस तरह और भी बहुत सारे लोग हैं जो अस्सी साल के हैं जो मेरे साथ यात्रा करना चाहते हैं, इस तरह की इंटरनेशनल ट्रिप पे जाना चाहते हैं। तो इससे एक संदेश ये जा रहा है कि लोग करना बहुत चाहते हैं। और एक चीज़ मैंने और महसूस करी इस पूरी यात्रा के दौरान, वो ये थी कि जिन लोगों से मैं मिला हूँ तो 90 परसेंट लोग, मेरा मानना ये है कि दुनिया में वो वो नहीं कर रहे हैं जो वो करना चाहते हैं। वो कर कुछ और रहे हैं, वो बनना कुछ और चाहते थे, बन कुछ और गए हैं। और ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों में, हिंदुस्तान में भी है, हिंदुस्तान के बाहर भी है। तो जब आप अपने मन का काम करते हैं तो फिर फूल खिलते हैं। और ये मेरा ज़ाती अनुभव है। आज मैं अपने मन का काम कर रहा हूँ। मैं गाड़ी अठारह अठारह घंटे तक मैंने गाड़ी चलाई है, ना मेरे पाँव में कोई प्रॉब्लम हुई, ना मेरी सिबलिक्स में कोई मसला आया। तो ये पॉजिटिविटी है, मुझे अच्छा लग रहा है, इसीलिए मेरे शरीर भी मेरा साथ दे रहा है, ऐसा मेरा मानना है।
तो गुरु गोविंद सिंह जी भी कहते हैं, जैसे उन्होंने नारा बुलंद किया, वाहे गुरु जी दा खालसा वाहे गुरु जी दी फतेह, यानी कि जो सच्चा इंसान और ईश्वर में सच्ची विश्वास रखता है उसकी जीत अवश्य होती है, जैसा कि द टर्बन ट्रैवलर जी बता रहे हैं। सर, आपने ये भी बताया कि गुरु गोविंद सिंह, गुरु नानक देव जी के 550वें वर्ष पे भी आपने कुछ यात्राएं की थी।
हाँ, उसके बाद जब हमने दिल्ली से लंदन की जब यात्रा हमने ख़त्म कर ली, उसके बाद मुझे लगा कि क्योंकि जब ज़िंदगी में आप कुछ हासिल कर लेते हैं तो आपकी जो ख्वाहिशें हैं वो थोड़ी बढ़ जाती हैं। तो चालीस हज़ार का किलोमीटर का सफ़र सोचने में और कहने में भी बहुत बड़ा लगता था, तो लेकिन जब हम वो कर आए तो हमें लगा कि ये बहुत छोटा है। तो हमने सोचा कि अब आगे क्या। तो अब आगे ये था कि मुझे सारी दुनिया ट्रैवल करनी थी। सारी दुनिया से मतलब है मुझे सातों कॉन्टिनेंट ट्रैवल करने थे। तो हमने जब उसका हिसाब किताब लगाया तो मुझे ये मालूम हुआ कि इस साल जो है वो गुरु नानक देव जी का पाँच सौ पचासवां प्रकाश उत्सव है। तो उनको समर्पित हमने एक यात्रा प्लान करी, क्योंकि Guru Nanak Dev ji world second largest traveller थे। बहुत सारी मुल्कों में, बहुत सारे शहरों में वो गए, पुष्कर भी आए थे। तो एक सिंबॉलिक जर्नी हमने प्लान करी कि जहाँ जहाँ गुरु नानक देव जी गए हैं उन सारे स्थानों पे, भले वो गुरुद्वारों में गए हैं, मंदिरों में गए हैं, मस्जिदों में गए हैं, हम सब स्थानों पे जाएंगे, हिंदुस्तान और हिंदुस्तान से बाहर भी। और ये यात्रा उनको समर्पित होगी जो दो लाख किलोमीटर की है, जिसका चालीस हज़ार किलोमीटर हम कर चुके थे, और उसको दो चरणों में बांटा जाएगा। पहला चरण होगा इंडिया, इंडिया और छः नेबरिंग कंट्रीज़। तो ये जर्नी है तकरीबन पैंतालीस हज़ार किलोमीटर की, जो कि दो लाख किलोमीटर का पार्ट है। तो हमने चार जुलाई इस साल ये जर्नी शुरू करी दिल्ली से, और तेईस स्टेट्स अब मैं पूरे कर चुका हूँ, और तकरीबन पैंतालीस हज़ार में से पैंतीस हज़ार छत्तीस हज़ार किलोमीटर मैंने सफ़र तय कर लिया। छः नेबरिंग कंट्रीज़ थे इंक्लूडिंग पाकिस्तान, उसमें से श्रीलंका रह गया, बाकी हम सारे कंट्रीज़ में हो गए। पाकिस्तान में कोई हिंदुस्तानी गाड़ी गई, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। तो पाकिस्तान हमने किया, नेपाल किया, उसके बाद वहाँ से बांग्लादेश किया, भूटान किया, और <clears throat> अब श्रीलंका बाकी है, और पांच स्टेट्स हमारे बाकी रह गए, जिसमें से अब हम राजस्थान करने के बाद हम जाएंगे गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्रा, तमिलनाडु और केरला, और फिर वहाँ से हम गाड़ी शिप से भेजेंगे श्रीलंका, और श्रीलंका से वापस आके ये इसको यात्रा को ख़त्म करेंगे पाँच मार्च को दिल्ली में। तब ये तकरीबन पैंतालीस चालीस हज़ार किलोमीटर की ये जर्नी हो जाएगी। तो ये उस गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज की यात्रा का पहला चरण था।
इसका दूसरा चरण होगा जो हम अप्रैल में शुरू करेंगे और वो होगा पाकिस्तान से आगे, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान, इराक़ और वो सारा हिस्सा जहाँ जहाँ गुरु नानक देव जी गए हैं। तो अगला पूरा साल उनको समर्पित है। और हमारा जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि गुरु नानक देव जी जो थे वो किसी एक धर्म के गुरु नहीं थे, क्योंकि जिस वक्त उनका आगमन हुआ था उसमें सिख धर्म नहीं था। चार मुख्य धर्म हुआ करते थे, जिसमें से सनातन धर्म जिसको हम हिंदू धर्म बोलते हैं वो मेन था, इस्लाम था, क्रिश्चियन थे, बौद्ध थे, और बौद्ध और जैन एक ही उसमें मैं आप मान सकते हैं, और जबकि वो अलग अलग हैं, पर लेकिन मुख्य धर्म तो बौद्ध धर्म उस वक्त मुख्य धर्म था। और उसके बाद सिखिज़म आया गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के से शुरू हुआ, जब उन्होंने खालसा की संरचना करी। तो वो गुरु नानक देव जी का जो संदेश है वो सारी मानवता के लिए था। वो जब भी गए, जिस स्थान पे भी गए, उन्होंने एक ही बात करी कि एक ईश्वर की पूजा करें, आप जिसको भी मानते हैं आप उसकी उसकी पूजा करें, कर्म कांडों से दूर रहें और मनुष्य की सेवा करें, क्योंकि मनुष्य में अगर ईश्वर है तो उसकी सेवा करने से ही आपको ईश्वर की प्राप्ति होती है। और धर्म जो है वो प्रेम से चलता है, और क्योंकि ईश्वर की प्राप्ति प्रेम से ही होती है, ऐसा संदेश उनका था। तो उनका संदेश देना के उनका संदेश देने के लिए और पूरी दुनिया में ये हमारी जो पगड़ी है और सिखिज़म का प्रचार करने के लिए उन उन स्थानों पे, उन उन कंट्रीज़ में जहाँ वो नहीं भी गए, हम उनकी भी यात्रा कर रहे हैं, ताकि एक संदेश, एक पॉजिटिव मैसेज आए पूरी दुनिया में मानवता का, भाईचारे का और प्रेम का।
तो ये थे हमारे साथ द टर्बन ट्रैवलर, और हम इस वार्तालाप का जो अंत है वो इस ना, नारे के साथ बुलंद करेंगे, वाहे गुरु जी दा खालसा।
वाहेगुरु जी की फतेह।